विए अगर विडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल का घंटी बजा दिएगा क्योंकि मैं आपका धिमार का घंटी बजाने वाला हूँ तो फ्रेंट्स हमारे सामने कोश्चन है हमारे सामने कोश्चन है इसका HCF हमें निकालना है और चार ओप्सन दिया हुआ है तो फ्रेंट्स आप इसे डिविजन मेथट से भी बना सकते हैं फ्रेक्टराइजेशन मेथट से भी बना सकते हैं लेकिन बहुत लेंदी प्रोसेस डिविजन मेथट से बनाएंगे, तो 396 को पहले 408 से भाग देंगे, फिर जो HCF आएगा, उस HCF से 444 को डिवाइट करेंगे, तब जा अगर के आपको फाइनली एंसर मिलेगा, इतना में तो आप 10 मिनट तो लगा ही देंगे, अगर आप फैक्टराइजेशन मेथट से बनाए इतना टाइम तो एक्जाम में रहता नहीं है, तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ऐसी ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ, no confusion, direct solution, क्या है आईए बताता हूँ, तो फ्रेंट्स करना क्या है, करना क्या है आपको, इन तीन नमर में ऐसा कोई 2 नमर का करना है जिसके बीच का अंतर बहुत कम है जिसके बीच का अंतर बहुत कम है डिफरेंस बहुत कम होना चाहिए ऐसा दो नमबर को चुनना है अब क्या करते हैं देखिए यहां लिखा हुआ है 396, 408 तो 396 और 408 के बीच में अगर डिफरेंस चेक करेंगे तो डिफरेंस कितना क मैंने पहले ही बताया कि आपको ऐसा दो नंबर को चुनना है, सेलेक्शन करना है, जिसके बीच का difference अंतर बहुत कम होना चाहिए, तो इन दोनों की बीच में 36 है, और इन दोनों बीच में क्या है 12 है, तो इसका difference क्या है कम है, तो ये दोनों को हम क्या करेंगे, लेंगे, इन द दोनों की बीच में difference 12 है, अब क्या करेंगे, थोड़ा सा चलाकी करेंगे, दिमाग लगाएंगे, और देखें कि option में 12 है, तो इसका मतलब answer हो सकता है, confirm नहीं है, अब आगे देखिए, answer हो सकता है, option में है 12, अब क्या करना है, अब देखेंगे कि 12 यहां तो आ गया, तो 12 से दिवाय्ट हो जा रहा है, और option में भी है, इसका मतलब 100% यह confirm हो गया, 100% confirm हो गया, कि इसका answer यह 12 ही होगा, क्योंकि 12 से 3 on divide हो जा रहा है, यह भी divide हे, यह भी divide हे, आउपसन में भी है, इसका मतलब answer 12 होगा, तो आप देख सकते हैं, यहां कोई process नहीं करना है, question देखिए, बस डिफ्रेंस निकालिए अब यहां चेक कीजिए तीनों डिवाइड हो रहा है अप्सन में भी है तो 100% यह कनफॉर्म हो गया कि एंसर इसका डूएल भी होगा आपको कोई प्रोसेस नहीं करना है तो फ्रेंट चलिए बढ़ते हैं चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट कोस्टिन क कजिए अगर यह बहुत टाइम लग जाएगा अगर बहुत टाइम लग जाएगा लेकिन इससे पहले बाले कोस्टों में मैं जो ट्रिक करना थे क्या करना है जिसकी बीच का डिफ्रेंस क्या है बहुत कम होना चाहिए ऐसा दो नंबर को आपको चुनना है जिसके बीच का अंतर बहुत कम होना चाहिए तो अब यहां देखेंगे क्या कि 1800,93 बीच में क्या है दोनो नोबर की बीच में difference कितना का है वन का है अब थोड़ा सा दिमाग क्या लगाना है अब दिमाग क्या लगाना है कि देखेंगे यहां 1 आया और option में भी 1 है, इसका मतलब हो सकता है, यहाँ तो 1 है, अब देखेंगे कि यहाँ सबसे कम difference में तो 1 आ गया, option में भी है, option में भी यह सबसे divide तो है ही है, तो मतलब 100% यह confirm हो गया, कि answer तो यही होगा, answer यही होगा, तो कितना short process है, आप देख सकते हैं, next question हमारे सामने है, next question हमारे सामने है, इसे भी अगर आप division या fraction method से बनाएंगे, तो बहुत lengthy process होगा, हमारे trick से अगर आप देखेंगे, तो मैंने पहले क्या बताया आपको, पहले क्या बताया है कि ऐसा दो number को आपको selection करना है, जिसके बीच का difference अंतर क्या होना चाहिए, बहु हम यहां देखेंगे कि 527, 527, 527 और 589 की बीच में difference कितना का है, तो दोनों की बीच में देख रहे हैं, तो difference 62 है, दोनों की बीच में difference कितना है, 62 का है, लेकिन अब धिहान दीजे, कि 62 यहां आया, 62 तो option में है ही नहीं, 62 तो option में है ही नहीं, पतलब 62 तो answer हो नहीं सकता, अ अब क्या करेंगे, और 62 इधर डिवाइड भी नहीं है, तो अब क्या करेंगे, इसका फेक्टराइजेशन करेंगे, इसका फेक्टराइजेशन करेंगे, तो क्या होगा, 31 इन्टू 2 हो जाएगा, 62 का फेक्टराइजेशन करेंगे, तो 31 इन्टू 2 हो जाएगा, अब दिमाग क कि अगर 31 cc divide कर हbeans तो one time is 31 फिर इदर क्या हो रहे हैं ये वी डिवायड हो जा रहा है इसको डिवाइड करने हैं ये विक – बाइड हो जा रहा है मतब 31 से ये विक जो जो है ये विक आप नहीं हो गया है इसका मतलब ये तो पता चले रिया कि जब टिवायड हो गया highest common factor क्या होगा मत्तो 31 option में भी है तब तो पूरा confirm हो गया 100% ही है confirm हो गया कि इसका answer जो है 31 ही होगा हमारे सामने है next question हमारे सामने है 341, 279, 558 और 4 option दिया हुआ है अब इसका HCF निकालना है अब क्या करेंगे जैसे पहले मैंने बताया पहले मैंने बताया इसमें क्या करना है आपको देखना है कि कौन से दो नंबर के बीच में difference कौन से दो नंबर के बीच का अंतर जो है सबसे कम है अब यहां देखेंगे अब यहां हम देखेंगे कि इन दो नंबर के बीच में ये दोनों नमबर की बीच में अगर हम difference चेक करेंगे difference चेक करेंगे तो आएगा 62 difference चेक करेंगे तो आएगा 62 अब देखना क्या है? option फिर नज़े डालिए 62 तो है ने, 62 तो option में है ने तो ये तो answer हो नहीं सकता तो अब क्या करेंगे? अब क्या करेंगे? और वैसे भी अगर आप देखेंगे तो 62 से ये डिवाइड हो ने रहा option में भी है तो answer तो ये हो नहीं सकता है तो अब क्या करेंगे? इसका factorization करेंगे इसका factorization करेंगे तो कैसे होगा? 31 into 2 में होगा 31 into 2 में होगा अब फिर option winner डालिए option winner डालिए तो देखेंगे यहा 31 आ रहा है और 31 option में भी है यहा 31 आ रहा है option में भी है इसका मतलब answer हो सकता है अब आगे देखना क्या है? कि 31 से अगर इसे divide कर रहे है तो ये भी divide हो गया अब 31 से इसे भी divide करें तो ये भी divide हो गया और 31 से जब इसे divide कर रहे हैं तो यहां one time हाँ ये भी divide हो गया पतलब 31 से divide हो गया option में भी है तो confirm ऐसे हो गया कि answer तो 31 ही होगा HCF question हमारे सामने है next question हमारे सामने है जिसमें HCF निकालना है 56, 132 and 148 चार option दिया हुआ है तो friends अगर इसे division method और factorization method सबका अलग-अलग factor करते जाएंगे फिर common check करेंगे तब जाकर कि अगर आप HCF निकालेंगे तो process बहुत lengthy पड़ सकता है division method से भी तो और lengthy पड़ जाएगा तो trick जो मैंने बताया उसमें क्या मैंने बताया कि आपको यह चे करना है कि कोई भी दू नबर की बीच में कोई भी दू नबर की बीच में देखना है कि किसमें जो है अंतर कम है, difference कम होना चाहिए जादे वाला भी अब ले सकते है लेकि process लेंदी हो जाएगा तो आप कम difference के लिए अगर यहां आप देखेंगे तो 132 और 148 की बीच में आप देखेंगे कितना का difference है अंतर कितना है, 16 का है तो आप देखेंगे कि 16 जो है, 16 जो है option में तो है नहीं, तो answer तो होगा नहीं option में है तो answer होगा नहीं अगर यहां option में होता भी, अगर 16 होता भी, तो answer confirm करने से पहले, हम यह check कर लेंगे, divide दे करके, तब ACF confirm करेंगे, ठीक है, अब क्या करना है, 16 आया, तो इसका factorization करेंगे, factorization क्या करेंगे, 8 into 2 में करेंगे, 8 into 2 में लिखेंगे, तो अब देखेंगे, 8 into 2 आया, तो 2 तो हो सकता है, 2 सबसे divide है, लेकिन हमें highest common factor निकालना है, highest निकालना है, ठीक है, highest निकालना है, तो उससे पहले हम highest check कर लेंगे, तो 2 तो हो जाएगा, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं, क्या उससे बड़ा number भी कोई divide होगा, तो 8 को अगर देखेंगे, तो 8 तो option में है यह नहीं, 8 त option में है नहीं, तो 8 तो answer होगा नहीं, 8 तो answer होगा नहीं, तो अब इससे क्या करेंगे, इस 16 को फिर से अगर factorization करेंगे हम 4 into 4 में, 4 into 4 में अगर करेंगे, तो देखते हैं 4 into 4 16 होगा, अब 4 देखेंगे, तो यहां option में तो है, 4 क्या है, option में है, इसका मतलब answer हो सकता है, अब देखेंगे कि 4 से यह भी डिवाइड है, 4 से यह भी डिवाइड है, 4 से यह भी डिवाइड है, इसका मतलब confirm हो गया, confirm हो गया कि यह 4 जो है, answer इसका यही होगा, इस्ट कोचन हमारे सामने है, 58, 132, 148 और 4 ओप्शन दिये वे और इसका HCF निकलना है, तो इसके पहले जैसे मैं यहां देखेंगे कि 132 और 148 की बीच में देखेंगे, तो difference कितना का है, तो 16 का difference है, दिफरेंस कितना का है, 16 का difference है, लेकिन 16 तो option में है ही नहीं, 16 तो option में है नहीं, तो answer तो होगा नहीं, अब क्या करेंगे, 16 का factorization करेंगे, 16 का factorization करेंगे, 8 into 2 में, अब चेक करेंगे, 8 into 2 करेंगे तो 8 देखेंगे तब तो यहां option में है यह नहीं तो 8 भी नहीं होगा एड भी नहीं होगा लेकिन 2 तो हो सकता है लेकिन इससे पहले चेक कर लेंगे कि इससे पहले भी कोई highest number आ रहा है क्या चुकि हैसी अपनिकाला है highest common factor निकालना है तो अब क्या करेंगे इस 16 को फि टot कि पहले डिवायट चेक कर लेंगे तो अब यहां ध्यान देंगे कि फोर यहां आ गया नहीं होगा यह जो liar है 58 जो है फोर से डिवाइट नहीं होगा जब फोर से डिवाइट नहीं होगा तब तो होगा नहीं अब क्या होगा एड भी नहीं हो रहा है फोर भी नहीं हो रहा अब यह बचा टू यह बचा टू अब क्या हो रहा है टू ओप्सन में भी यह तो ऑप्शन में भी है अब डिवाइड करके चेक करेंगे तो यह भी डिवाइड है तू से यह भी डिवाइड है इसका मतलब कनफर्म हो गया 100% कनफर्म हो गया कि इसका HCF जो है टू ही होगा और नेक्स्ट पोस्टन हमारे सामने है 973-782-775 ओफशन दिया हो है 1234 अब HCF निकालना है तो इसके पहले मैंने क्या बताया कि आपको चेक करना है कोई भी दो नमबर की बीच में difference जोए सबसे कम आ रहा है तो अगर आप दिहान देंगे कि 782 और 775 782, 775 की बीच में अगर चेक करेंगे तो difference कितना का रहा है 7 का रहा है 7 का रहा है तो अब देखेंगे कि 7 तो option में 7 तो option में है ही नहीं तो answer तो होगा नहीं अगर option यहां होता भी अगर 7 यहां होता तो confirm करने से पहले सब में divide करके check कर लेते हैं ठीक है तो option में है ने तो answer तो होगा ने अब क्या करेंगे इस 7 का factorization करेंगे 1 into 7 में अब 1 into 7 में अब देखेंगे अब क्या देखेंगे कि 1 यहां है यहां 1 आया और यहां 1 option में भी है इसका मतलब answer हो सकता है अब 1 है तो सबसे यह भी divide होगा यह भी divide होगा इसका मतलब यह 100% यह confirm हो गया कि इसका answer HCF जो है 1 ही होगा अब क्या करेंगे इसमें दो ही नंबर है इसमें तो दोनों का ही difference चेक करेंगे जब दोनों का हम difference देखेंगे दोनों का अगर हम difference देखेंगे तो कितना आ रहा है difference देखेंगे तो यहां रहा है 26 यहां कितना रहा है difference difference आएगा 26 तो अब 26 को देखेंगे कि 26 को देखेंगे तो option में तो ही नहीं औप्शन में तो 26 है नहीं तब तो answer होगा नहीं तो answer अगर यहां होता भी अगर 26 होता भी तो answer confirm करने से पहले divide देके check कर लेते हैं तो option में नहीं है तो 26 answer तो होगा नहीं answer नहीं होगा तो अब क्या करेंगे इसका factorization करेंगे तो यहां लिखेंगे 13 x 2 में अब क्या देखेंगे यहां 13 जो है option में है इतना स्दिमाग लगाना है दिमाग लगा कि यह थोड़ा देखना है कि यहां 13 आ गया और option में भी है इसका answer हो सकता है आप confirm यहाँ चेक करेंगे कि 13 से जब इसे divide करेंगे तो यहाँ देखे 13 यह divide हो जाएगा और 13 से यह भी divide हो जाएगा और 13 से यह भी divide है और और option में भी है इसका मतलब यह तो confirm हो गया 100% कि इसका HCF जो है 13 ही होगा नेस्ट question है हमारे सामने यह है अगर इसे division factorization को भी method से बनाएंगे बहुत lengthy process हो जाए क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ 1015, 1250 और 1650 है option दिया हुआ चार अब HCF इसका निकालना है तो इससे पहले मैंने क्या बताया ट्रिक में आपको क्या करना है त्रिक से क्या करना है आपक चयो में दखेंगे कि यह दो नंबर के बीच में क्या है 150 1250 की बीच में कितना है डिफ्रेंस कितना अ रहा है 200 दिफ्रेंसWe है 200 और 200 तो option में है और यहां divide भी नहीं होगा ठीक है option में भी डिवाइड भी नहीं होगा तब तो यह 200 रेंसर होगा यहां है अब क्या करना है इसका erect 거리 ऐसी हम लिखेंगे 100 इंटू 200 इंटू टू में 100 इंटू टू में फिर ओप्शन में नगर डालेंगे और समय नजेbooks डालेंगे तो देखेंगे 100 यहां है और 100 तो कहीं है यह नहीं, 100 तो है यह नहीं, मतलब 100 तो होगा नहीं, एंसर तो होगा नहीं, अब क्या करना है, अब क्या करेंगे, फिर इस 200 को अगर हम लिखेंगे, 50 इंटू 4 में, 50 इंटू 4 में अगर लिखेंगे, 50 इंटू 4 में लिखेंगे, तो देखेंगे 50 य करेंगे तो डिवाइड हो जा रहा है 50 से इसी डिवाइड करेंगे तो यह भी डिवाइड हो जा रहा है और यह 50 आप्शन में भी है इसका मतलब तो 100 परसेंट यह कनफर्म हो गया कि इसका HCF 50 ही होगा तो आप देख सकते हैं कि यह ट्रिक से कितना स्टॉट से तुरत एंसर आ जा रहा है कोई भी लेंदी प्रोसेस नहीं है तो फ्रेंड यह हमारा लास्ट कोशन था और उमीद करता हूं आज का सेशन आपको बहत पसंद आया हुआ अगर वीडियो अच्छा लगा त लाइक सब्सक्राइबर सेर किजेगा थेंक यूओ